तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी वाइफाई का पासवर्ड कैसे बदलते हैं फिलाल तो हमारे पास टेंडा का राउटर है तो हम टेंडा की वाइफाई को कैसे बदलेंगे वाइफाई का नाम कैसे बदलेंगे या वाइफाई का पासवर्ड कैसे बदलेंगे वह हम आपको बताएंगे ठीक है तो टेंडा के राउटर को आपको क्या करना है टेंडा के राउटर में लॉगिन हो जाना है लॉगिन कैसे करना है आपको नीचे डिक्सक्रेशन जो वीडियो बनाए है हमने पहले वीडियो आप देख सकते हैं उसमें हमने बताया पास्वर्ड कैसे बड़ेगे चलिए तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेटिंक का अबसवन होता है इसके याप को यहाँ पी ओर्दा देख सकते हैं वाईफाइ नेब दीपक्स हो रहा है ठीक है तो चलिए हम आपको थोड़ा लेपटाप में दिखा देते हैं तो देखे फिर लेपटाप में हमारा यहां पर सो हो रहा है दीपक ठीक है अब यह हमारा क्या है कि जो टेंड़ा को वाइफाई सो हो रहा है वाइफाई ने में यहां पर दीपक्स हो रहा है सेम उसी वाइफाई से हमें अपने लेपटाप मे है और इसका password आपको मतलब चलिए यह connection connected है ठीक है तो चलिए हम क्या करेंगे वाइफाइ का नाम change कर देते हैं उसके बाद दे कि यह automatic disconnect हो जाएगा ठीक है तो यहां पर मैं इसी क्या क्या है क्या ढिया है और ऑग्या मैं क्या हनाओ करता क्या लेतक है उसके इसको ऑके प्रीब क्लिक कर दिए तक है basal क Wouldn't much Sunky के दो एक देख कृटर के बाद कंद्यूंट कर दिया जैसे क्लीक कर दिया कहए देख सकते हैं ऊपर से यह हमारा वाइफाइ भी डिसकनेक्ट हो गया है और लापटाप में थोड़ा से देख लेते कुछ दिरवेट करके देखिए यह भी क्या हो जाएगा डिसकनेक्ट हो जाएगा चलिए नई वह रहा तो है इसको फिर से देखिए यह आटोमेटिंग दीचे देख सकते हैं यह ग पासवर्ड चेंज कर दिया और पासवर्ड चेंज करने मतलब वाइफाइ का ना चेंज कर दिया तो इस तरह से आप चेंज कर देंगे किसी को आपका वाइफाइ का पासवर्ड पता है तो आप नाम भी चेंज कर देंगे तो डिसकनेक्ट हो जाएगा लेकिन हो से कि तो ट् सब्सक्राइब तो चलिए अभ हम स्वाइब कि इसको क्या करेंगे चलिए हम पर आपिये हों ठक्राइब तो दिक्षिये याँ पर यहां पर फिर से अपने वाइपाइब कर लिया है कुम्हा आप क्या कि इसको कनेख कर लिया Wifi को कनेख करने की बाद यहां पर पासवड हम अब i7 शा Node है इसके अर्ड़ बन क्या करें गिए उसके बाद किया करेंगी औक क्लिक कर यह से फ़र च nhielet करएगा उसके पद हमारा फिर से क्या हो जाया गा यह जिति यह फिर से इसान हो हो जाएगा चलिए कोई बात नहीं यहां पर हम सेविंग कर देखिए सेव हो गया और हमारा वाइप डिसकनेक्ट हो गया ठीक है तो डिसकनेक्ट हो गया अब हम क्या करेंगे चलिए हम आपको लैपटाफ में दिखाते हैं लैपटाफ में दिखाएंगे कि यह डी नाम है और एक से हमने नौस तक पासवर्ड दिया है इसको कैसे कनेक्ट करेंगे ठीक है तो यहां पर हम इसको क्या करेंगे फारगट पर पहले क्लिक कर देंगे ठीक है हमने इसको फार्गट पे क्लिक कर लिया उसके बद यहां पे हम क्लिक करके फिर से इसको लॉगिन करेंगे एक से लेकर हमने नौत अब जो पासवर्ड दिया था उससे हम क्या करेंगे लॉगिन करेंगे आई बटन पे क्लिक करेंगे देखिए यहां पे एक से नौत उसके बदद हम next पे क्लिक करेंगे फिर yes पे क्लिक करेंगे तो देखी यह हमारा connection कनेक्टेट हो जाएगा देखी यह हमारा d naam से Wi-Fi connected हो गया है चलिए तो आपने क्या करेंगे की अब मैं इस Wi-Fi बाई को फिर से हम connect कर लेते हैं देखिए यहां पर इस तरह से जह रहे चले more setting पर हम जा किया करेंगे पहले इसको क्लिक करके इसको करेंगे फार्गेट करने कब फिर से हम इसको लॉगिं करेंगे एक से लेकर नौ तक पासवड़ है तो उसको यहां फिर न नाम तक नाम भी डालेंगे लिए सेंटू से क्योंकि मैं आपको बताते बाता तो मैं भी बोढ़ जाँगा और यहां पर पिछ पासवड्ट था उस पासवड्ट को यहां पे धाल देंगे ठीक है तो इस तरह से हमने इस को Password से मतलब जो ओल्ड पासवर्ड था और जो ओल्ड नाम था हमने डाल दिया डालने के बाद अब हम OK पर क्लिक करेंगे फिर करें कि ग्लिक कर दोगे, सेटिंग सेव हो जाएगी फिर से शौरर का नाम डी पमें हो जायगा जो पासवड ठाफावल उसमें हो जायगा और आपका मोबाइल अगरां से डिस्कनेक्ट णिक्ड कोई बत नहीं की पपना हम आ गया है तो चलिए अब हम इसको क्लिक करके कनेक्ट पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद जो हमने फिर से ओल्ड पासवर्ड दिया था उस ओल्ड पासवर्ड से क्या करेंगे कि हम लॉग इन कर लेंगे उसके बाद यहां पर नेक्ट पर क्लिक करेंगीि यस पर क्लिक करेंग देखीए यह कुछ दिएयर में क्यां हो जाएका लॉग इन वह जागा और देखिए लॉग 0mouth्र उटर नेक्ट वोगया ठीक है तो चलिने हम अपने इस को भी फिर से connection कर लेता मतलब connect कर लेते हैं तो इस तरह से हमने यहां पर पास्टट दे दिया और उसके बाद connect क्लिक करेंगे और देखिए अब यह अप्टेनिंग करने के बाढ़ देकी कनेक्ट भी हो गया और यहाँ पर आप स्टेटेस देख सकते हैं ऐसके बाध चलिए हम पिर से यहाँ पर जाएंगे जाने के बाद देखी это हमारा वाईपाई से lubकनेक्शन करनेक्ट हो गया है तो इस तरह से आप अपने Wi-Fi का फासवर्ड चेंज कर सकते हैं तो दोस्तो अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे ये bandwidth control कैसे करते हैं और advanced वाले में ये Mac address कैसे इस्तिमाल करते हैं तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड यदि आप mobile और computer से related वीडियो चाहते हैं इस तरह का technical वीडियो चाहते हैं तो हमारी इस चैनल को subscribe कर ले और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दिजी धन्यवाद